अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं मसूर dal vada recipe, जो कि काफ़ी मज़े का बनता है। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए हुए बनाना स्टार्ट करते हैं। उसके लिए मैंने मसूर दाल लिया था, उसे तीन घंटे के लिए सोप करके रख दिया था और दाल अच्छे से फूल गई थी। उसके बाद मैंने पानी को निकाल लिया था और ग्राइंडर जार में डालकर अच्छा सा दरदरा पेस्ट बना लिया है। दोस्तों, पानी बिल्कुल भी नहीं ऐड करिएगा, इसे दरदरा पेस्ट बना के तैयार करना है ताकि जो हम रेसिपी आज बनाएंगे वो काफ़ी मज़ेदार बनेगी और काफ़ी क्रिस्पी होगी। तो आप देखकर ही अंदाज़ा लगा सकते हैं ये काफ़ी दरदरी है। अब इसके अंदर चलिए कुछ स्पाइसेस ऐड करते हैं। दस से पंद्रह काली मिर्च, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा, हाफ़ टी स्पून सौंफ, हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर। अगर आपके पास सूखा धनिया हो तो उसका इस्तेमाल कर लीजिएगा और बग़ैर पानी डाले हुए इसे दरदरा पेस्ट बना लेना है। तो दोस्तों, इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं ऐड करना है। इसे मैंने दरदरा पीस लिया है। अब इसे चलिए हम दाल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अगर मेरी बताई हुई रेसिपी से ये रेसिपी फॉलो करेंगे तो इंशाल्लाह आपकी जो ये वड़े हैं काफ़ी मज़ेदार बनेंगे। उसके अंदर मैंने वन इंच अदरक का ग्रेट किया हुआ ऐड कर दिया है। आठ से नौ बारीक चॉप की हुई हरी मिर्च, दस से बारह कलियाँ लहसुन की चॉप की हुई, एक बड़ी प्याज जिसे बारीक चॉप कर लिया था, फोर टीस्पून चने का बेसन, हाफ़ टी स्पून नमक, एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर, एक कप भरकर हरा धनिया। हरा धनिया ज़्यादा इस्तेमाल करना है, फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। आधा लीमू लिया था, उसे का जूस निकाल लिया। अगर आपके पास बड़ा साइज़ लीमू है तो आप टू टेबल स्पून के करीब लेमन का जूस ऐड करिएगा। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सभी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो ये दोस्तों, ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा मज़े की बनती है और काफ़ी ज़्यादा Tasty लगती है। तो इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। पानी बिल्कुल भी नहीं ऐड करना है। अगर आपका बैटर गीला हो तो आप थोड़ा सा बेसन और ऐड कर सकती हैं। ज़्यादा कोशिश आप यही करिएगा कि बेसन का इस्तेमाल कम से कम करिएगा। उसके बाद मैंने वन टीस्पून के करीब ऑयल हाथों पे ग्रीस कर लिया था और एक पेड़ा लिया है। अब इसे एक बॉल का शेप देंगे और अच्छे से इसे गोल शेप बना लेंगे। बाकी भी इसी तरीके से हम बनाकर फिर आपसे मिलते हैं। तो दोस्तों, बाकी भी मैंने बना के तैयार कर लिया है। तो चलिए दोस्तों, अब गैस की तरफ चलते हैं और इसे फ्राई करते हैं। गैस पे मैंने एक पैन में ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया तो ऑयल अच्छे से गर्म हो गया था। गैस का फ्लेम मीडियम कर दिया है। अब वन बाय वन करके इसे डाल देंगे और अच्छे से क्रिस्पी होने तक के लिए फ्राई करेंगे। दोस्तों, वड़े को डालते वक्त हमें फ़ौरन टच नहीं करना है, वरना वड़े जो हैं टूट जाएंगे और ये बिखर जाएंगे। इसलिए आप इसमें डालने के एक मिनट बाद ही टच करिएगा। और स्पून से मैं ऊपर से ऑयल डाल दे रही हूँ ताकि ऊपर से भी अच्छे से कुक हो जाएं।
इसे अलटते पलटते एक तीन से चार मिनट के लिए हमें मीडियम फ्लेम पे अच्छे से फ्राई कर लेना है ताकि ये वड़े जो हैं काफ़ी क्रिस्पी हो जाएं और अंदर से भी अच्छे से कुक हो जाएं। तो दोस्तों, आप देखकर ही अंदाज़ा लगा सकती हैं ये वड़े काफ़ी क्रिस्पी बने हैं और काफ़ी ज़्यादा Tasty लग रहे हैं। तो एक बात याद दिला दूं, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फैमिली फ्रेंड में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और लाइक कमेंट करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा और फैमिली फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। तो दोस्तों, इसे मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है। उसके बाद गैस का फ्लेम हाई कर लिया था, कलर आने तक गोल्डन फ्राई कर लिया और इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो दोस्तों, मैंने इसे सर्व कर लिया है, आप देखकर ही अंदाज़ा लगा सकते हैं ये बड़े काफ़ी मज़ेदार लग रहे हैं। इसे मैंने टोमेटो सॉस और फ्राई की हुई मिर्च के साथ सर्व किया है। अगर आप चाहें तो शेज़वान चटनी के साथ भी इसे सर्व कर सकती हैं। काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार लगते हैं। मैं इसे कट करके दिखाती हूँ, काफ़ी क्रिस्पी हैं। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि जो लाइक है आप सबकी तरफ से हमारे लिए एक इनाम होता है और हमें ये इनाम जब मिलता है बहुत ही ज़्यादा खुशी होती है। तो I hope आप सबको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। हमेशा मेरी यही कोशिश रहती है हम आप सबके लिए अच्छे से अच्छे वीडियो बनाएं और ऐसी वीडियो बनाएं जो कि चीज़ें आपके घर में अवेलेबल हों, आप आसानी से बना सकें। तो दोस्तों, आप लोग भी बनाइए, एंजॉय करिए। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।